Hi friends, Hindi decoded channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, महाराजा का इलाज कहानी के लेखक यशपाल जी हैं। इनकी कहानियों में मुख्य स्वर विद्रोह, संघर्ष और आलोचना पर आधारित होते हैं। जो ये कहानी है, यह उत्तर प्रदेश के मोहाना रियासत के महाराजा की बीमारी पर है। कहानी में लेखक मुख्य तौर पर यह बताना चाहते हैं कि महाराजा की बीमारी भी बहुत बड़ी होती है, क्योंकि वो एक महाराजा हैं। जबकि वही बीमारी यदि किसी गरीब को है तो महाराजा इसे अपनी बेइज्जती समझते हैं। आज की कहानी में हम लेखक के इसी मर्म को समझेंगे कि महाराजा कैसे अपनी बीमारी की तुलना किसी मेहतर की बीमारी से करने पर तिलमिलाकर ठीक हो जाते हैं। वो महाराजा हैं, इसलिए उन्हें ऐसा लगता है कि उनकी बीमारी भी ऊँची होगी और इसका इलाज भी असम मतलब मुश्किल ही होगा और काफ़ी ऊँचा होगा, जबकि महाराजा की ये सोच कितनी गलत है, वह हम आज के अपने अध्याय में जानेंगे। हम महाराजा का इलाज कहानी के समीक्षा के अंतर्गत इस बात के मर्म को समझेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यशपाल यशपाल कृत कहानी महाराजा का इलाज कहानी की तात्विक समीक्षा। किसी भी कहानी के समीक्षा के लिए दोस्तों छह प्रमुख तत्व होते हैं। पहला है कथानक या कथावस्तु, जिसके अंतर्गत कहानी की कथा, कहानी की जो कहानी का सार होता है उसे हम लिखते हैं। दूसरा है चरित्र चित्रण, जिसमें कहानी में जो पात्र होते हैं उनके विषय में संक्षेप में बताया जाता है। तीसरा संवाद या कथोपकथन, इसमें कहानी के संवादों पर चर्चा की जाती है। चौथा देश काल और वातावरण, उस समय का क्या वातावरण था, कैसा देश का माहौल था, इन सब बातों के बारे में चर्चा की जाती है। पांचवा है भाषा शैली, किसी कहानी में किस प्रकार की भाषा और किस प्रकार की शैली का प्रयोग किया गया है। अंतिम तत्व होता है उद्देश्य, जिसमें कहानी लिखने का लेखक का क्या उद्देश्य है, इस पर हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले आज के अध्याय में हम महाराजा का इलाज कहानी की कथानक को जानते हैं। दोस्तों, इस कहानी में उत्तर प्रदेश के मोहाना रियासत के महाराजा की बीमारी का वर्णन है। महाराजा की बीमारी कोर्ट कचहरी, गवर्नर तथा उस समय के बड़े-बड़े प्रभावशाली राष्ट्रीय नेताओं की भी चिंता का विषय बन गई है, क्योंकि महाराजा को जो बीमारी हुई है वह कोई साधारण या सामान्य बीमारी नहीं है। देश विदेश के बड़े-बड़े डॉक्टर असफल होकर वापस जा चुके हैं। फिर गर्मियों के महीने में महाराजा मसूरी में रहते हैं, जहां बड़े-बड़े डॉक्टरों को बुलाया जाता है और वो बारी-बारी से आकर उनका चेकअप करते हैं और अपनी राय भी प्रकट करते हैं। लेकिन फिर भी महाराजा के हृदय और सिर की सिर की पीड़ा में कोई अंतर नहीं आता और ना ही जो उनके घुटने जुड़ गए थे वो ठीक होते हैं। फिर बाहर से और बड़े डॉक्टरों को उनके इलाज के लिए बुलाया जाता है।
एक एक करके सभी डॉक्टर उनका परीक्षण करते हैं। महाराजा एक पहिया लगी आराम कुर्सी पर बैठे होते हैं। उनके चेहरे पर रोगी की उदासी और दयनीय चिंता के स्थान पर असाध्य दुर्बोध रोग के बोझ को उठाने का गर्व और गंभीरता गंभीरता अवश्य थी। मतलब वो खुश थे कि उन्हें ऐसी बीमारी हुई है कि जिसका बड़े बड़े डॉक्टर इलाज नहीं ढूंढ पा रहे। कोई डॉक्टर उन्हें न्यूयॉर्क जाने की राय देता है तो कोई सोवियत जाने का सुझाव देता है। फिर डॉक्टर संगठिया ने महाराजा के रोग की तुलना एक मेहतर के रूप से कर दी। उन्होंने कहा कि उनके पास एक ऐसा केस आया था जो कि किसी मेहतर का था, जिसे ये बीमारी बिल्कुल ऐसी ही बीमारी थी। बस ये सुनना था। महाराजा को तो बहुत तेज क्रोध आ जाता है और वो जो उस कुर्सी पर बैठे हुए थे, पहिया लगी हुई कुर्सी पर, व्हील चेयर पर, उससे तुरंत उठकर खड़े हो जाते हैं और उनके पैर ठीक हो गए। यही नहीं, क्रोध की उत्तेजना में वो डॉक्टर को उल्टा सीधा भी बोलते हैं। महाराजा द्वारा इस, इस तरह से गलत बोले जाने का डॉक्टर को दुख तो होता है, पर साथ ही साथ वह खुश भी होते हैं कि महाराजा ठीक हो गए हैं। तो दोस्तों, ये हमने महाराजा का इलाज कहानी की कथा वस्तु जानी। अब हम इसके पात्रों के विषय में जानते हैं। यशपाल जी की कहानियों के पात्र समाज के सम्मानित पात्र हैं। कहानी के पात्रों में अहम यानी कि मैं का रूप हमें दिखाई देता है। महाराजा का अपनी बीमारी की तुलना किसी महतारी से किया जाना, उन्हें ऐसा लगता है जैसे उनका अपमान हो, और डॉक्टर को गुस्से में बोलने के कारण वो अपनी बीमारी भूल जाते हैं और खड़े हो जाते हैं, जबकि उनके पैर जुड़े हुए हैं। बौद्धिक तटस्थता के फलस्वरूप प्रस्तुत कहानी में किसी प्रकार का सैद्धांतिक आग्रह नहीं मिलता, फिर भी व्यक्तिवादी आग्रह की प्रबलता इस कहानी इसमें पाई जाती है। दोस्तों, कहानी के पात्रों की पहली विशेषता है कि वे स्वयं से संबंधित समस्याओं से संघर्ष करने के साथ साथ सभी प्रकार की समस्याओं से भी संघर्ष करते हैं। ये हमने कहानी के पात्र और चरित्र चित्रण के विषय में जाना। अब हम जानते हैं देशकाल या वातावरण। प्रस्तुत कहानी में सामंती समय के महाराजा के क्रियाकलाप का पूरा नक्शा प्रस्तुत किया गया है। कहानी के पात्रों में गंभीरता और रोचकता के साथ साथ हम तीखापन भी देखते हैं। वातावरण में हमें सिर्फ़ एक रूपता नहीं दिखाई देती, बल्कि अनेक रूपता दिखाई देती है। मसूरी के वातावरण में डॉक्टरों की सभा का आयोजन तथा महाराजा का उत्तेजित होना, अपशब्द कहना, सर्वहारा यानी कि जो नीचे वर्ग के लोग होते हैं उनका द्योतक है। इस पर का, इस प्रकार कहानी में देशकाल और वातावरण दोनों का सुंदर निर्माण हमें देखने को मिलता है। अब हम इस कहानी के संवादों पर चर्चा करते हैं। दोस्तों, इसके जो संवाद हैं वो अत्यंत स्वाभाविक और यथार्थपूर्ण हैं। जैसे कि डॉक्टर संगठिया उठकर बोले, महाराजा के शरीर की परीक्षा और रोगों के इतिहास के आधार पर मेरा विचार है कि महाराजा का यह रोग साधारण शारीरिक उपचार द्वारा दूर होना मुश्किल होगा। फिर डॉक्टर कहते हैं कि मुझे इस प्रकार के एक रोगी का अनुभव है। कई वर्षों से मुंबई मेडिकल कॉलेज की एक मेहतर को ठीक इसी प्रकार घुटने जुड़े जाने और हृदय और सिर सिर की पीड़ा का दुसाध्य रोग। बस वो इतना कहते हैं, पूरी बात भी नहीं कर पाते तो महाराजा चिल्लाते हैं, चुप बदतमीज। महाराजा सेवकों द्वारा फिर जो उनके सेवक उनकी कुर्सी को लेकर आते हैं, उनको नहीं बुलाते हैं, बल्कि हॉल में अपनी कुर्सी पर खुद ही पैरों से हॉल से बाहर चले जाते हैं। डॉक्टर संगठिया ने सबसे अधिक मुस्कुराकर कहा, खैर, जो हो, बीमारी का इलाज तो हो गया। अब हम जानते हैं इसकी भाषा शैली। दोस्तों, इस कहानी की भाषा शैली निम्न मध्यम वर्गीय समाज, तानाशाह व्यक्ति समाज की भाषा शैली है और पात्रों के अनुकूल घटना पूर्णता इस कहानी की भाषा की सबसे बड़ी पहचान है। अंग्रेज़ी और उर्दू के जो शब्द इस कहानी में प्रयोग किए हैं, वो ऐसे प्रयोग हैं जो जनसाधारण वर्ग के अनुकूल हों। जो वाक्य विधान है वो गठित और विस्तृत है। कहानी की शैली वर्णनात्मक शैली है। मधुरता और रोचकता के साथ साथ इसकी प्रवाहमयता अधिक आकर्षक है। साथ ही साथ प्रभावोत्पादकता की दृष्टि से भी इस कहानी की शैली अधिक उपयुक्त है। अब हम इसके अंतिम तत्व यानी कि उद्देश्य पर चर्चा करते हैं। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि यशपाल जी का दृष्टिकोण प्रगतिवादी रहा है, इसलिए इस कहानी में उन्होंने अपनी प्रगतिशीलता का परिचय दिया है। यशपाल जी ने समाज की सड़ी गली परंपराओं के पोषक तत्वों के नकाब को बेनकाब करने में सार्थक प्रयास किया है। मैं महाराजा हूँ, मेरी बीमारी भी असाधारण है, फिर भी मेहतर से मेरी तुलना कैसे की गई और तुलना का परिणाम क्या निकला? रोग ठीक हो गया। क्योंकि महाराजा जो थे वो अपने रोग को असाधारण और महाराजाओं का ही रोग मानते थे। उन्हें ऐसा लगता था कि ये रोग सिर्फ़ राजा महाराजाओं को ही हो सकता है, इसलिए ठीक नहीं हो रहे वो। डॉक्टर संगठिया इस बात को समझ चुके थे और वो इसी महाराजा की इसी मनोवृत्ति पर चोट करते हैं और उनसे कहते हैं कि इस तरह का केस मैंने एक मेहतर का ठीक किया है। रोग को ठीक करने के अपने उद्देश्य में अंत में वो सफल रहते हैं। तो दोस्तों, ये हमने जाना यशपाल जी द्वारा रचित महाराजा का इलाज कहानी की तात्विक समीक्षा के विषय में। हिंदी भाषा के और भी प्रमुख विषयों पर हम आगे के अध्याय में समय समय पर इसी प्रकार चर्चा करते रहेंगे। पर दोस्तों, उनको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। साथ ही दोस्तों, हिंदी भाषा से संबंधित आप कोई भी प्रश्न मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं शीघ्र अतिशीघ्र उसका उत्तर देने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।